पत्नी की भी वज़े क्या हो पती की भी क्या वज़े हो उसको पूरा डिटेल में दिया गया है मुझे लगता है ये जो आज इस बिल की चर्चा हुई इस कानून को लाने की जो जरुवर पड़ी नक्ति साहब कह रहे थे मैं कहूंगी अफसूस है कि आपकी कम्यूनिटी के अंदर कुरान में डावे उस के लिए इतने एडवांस रूल बनाए गया है मुझे गर्व है कुरान पे लेकिन आपने अपनी ही कम्यूनिटी को अवेर नहीं किया अरे ये हसने वाली बात नहीं है अपनी ही कम्यूनिटी को अवेर नहीं किया महिला को भी उतना ही अधिकार है तलाग देने का और किस तरह से दोनों के रिलेशन को बना के रखना है किस तरह से दोनों परिवार को इंवाल करना है किस तरह से पहले पांच स्टेप में उनको रोकने की कोशिश करनी है तीन तलाग में भी 90 दिन का टाइम दोनों को साथ बिताना है उसके बीच में महावारी अगर रुकती है रिलेशन बनता है तो वो सारा प्रॉसेस दबारा से रिपीट होता है इससे मजबूत डवोस का तरीका नहीं हो सकता एक बात तो ये है कि कम्यूनिटी ने अवेर नहीं किया और जिस तरह की तलाग की चर्चा करके राजनीती हो रही है मैं आपसे पूछना चाहूंगी 477-477 इस देश में देश के कारण डवरी के कारण बलतकार से हिंदू महिलाएं भी कितनी देश मरती है डैवोस होता है डैवोस के बगैर पती दूसरी भी रख लेता है इसको आप सादन में चर्चा क्यों नहीं करते हैं लिए मेरा पती है मैं उसके पत्नी हूँ मिया भीवी का मामला है आप उसको कौट में लेके जा रहे हो मैं कहुनगी वो परसंटेज 2 है मैंने अपने चैतर में देखा बिहार में देखा दिली में देखा काई प्रदेश्चों का आप सर्वे उठाएं कितने percentage ऐसे मर्द है जिनको मुसल्मान में भी आवारा कहते है दो चीजों के कारण डावोस होता है अगर कोई नशेडी है वो हिंदू में भी हो सकता है मुसल्मान में भी हो सकता है अगर वो मुसल्मान में है उसका तरीका डावोस डावोस क्याना है हिंदू का तरीका कुछ और है तो आप सिर्फ मुसल्मान के लिए कानून बनाएंगे हिंदू के लिए कानून नहीं बनाएंगे आप परसेंटेज की बात करें बिफोर सुप्रीम कोर्ड आफ्टर सुप्रीम कोर्ड 477 मौम लिंचिंग में कितनों की मौत हुई उसको भी इस सदन में करिए दार्म के नाम पर कितनी मौत हुई उसको भी इस सदन में चर्चा में लेकर आईए मुझाफर पूर में बलतकार होता है 37 बच्चियों का होता है आपी के सरकार उन बच्चियों के देखरेग नहीं करती है और मंत्री और मुखमंत्री के साथ मिलकर मदद करती है उसकी भी चर्चा में हो क्योंकि वो भी बच्चिया थी क्या वो हिंदू थी इसलिए आप चर्चा नहीं करेंगे और मुसल्मानों की वोट लेनी है इसलिए 477, 477 करेंगे कम से कब महिलाओं को इस कानून के आड़ में आप ये ब्रहम में हैं कि मुसल्मान महिलाएं आपके इस कानून से आपको वोट देने का काम करेंगे मैं आप से यह क्या ना चाहती हूँ एक ठीक है आपको वोट नहीं चाहिए आप इस कानून में महिला को प्रोटेक्ट कैसे कर रहा है मुझे इस बात का जवाब दे दीजा आप लेके आईए कानून हम भी राजी है कि अगर एक महिला को भी तलाग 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 वाटसप में बाहर में फोन में दिया जाता है गलत है एक मुस्लिम महिला भी कहती है गलत है कुरान पढ़ने वाले भी कहते है गलत है जब वो खुद कहा रहे है गलत है तो आप क्या सिखा रहे हो मैं आप से मिनाक्षी जी आपी के बात पे आ रही हूँ आप कानून की बात करे आप वकील हैं आपने बहुत सारे अक्ट पढ़े मुझे इतना वकील साहब आप ये बता दे कि मंतरी साहब ही वकील है आपने सिर्फ कानून बनाया है कि तीन तलाग तीन तलाग जो बोलेगा उसको आप जेल भेश दीजी आपको अधिकार है एक तरफ वो महिलाई है जो बहुत गरीब है मैंभी उनका बैकड़ाउंड कुछ नहीं है क्योंकि मैंने आखों से देखा है हम में ज्यदा कला है मुसलμान परिवारों में उतनी कला नहीं है जितनी हिंदू परिवारों में कला है तो जिनके पास background support है वो आज भी जाके कानून से लड़ लेती है अगर आप उन महिलाओं की बात कर रहे है जिनका background में कोई नहीं है आप कह रहे हैं जाके magistrate से case दाखिल करो आपने थोड़ा define किया कहा चलो bread relation माला भी define कर देता है अब muslim महिलाई कर रही है यहाँ भी misuse हो सकत है चलिए यह बात भी हम कहेंगे भाई कानून ही नहीं आएगा आप उसके अलावा आपने क्या protection दिये मैं प्लीज दो मिनेट दो क्या protection दिये मेरे अजिस्टेट करेगा कि मुआफजा कितना मिलेगा मजिस्टेट टेग करेगा कि बच्चे किसके पास रहेंगे मजिस्टेट टेग करेगा कि husband उसको देगा कि नहीं मैं कहते हूं practical सी बात है मेरा husband job करता है वो कहगा तुमने जेल भेजा मेरी job चली गई और मैं बैसे नहीं दूगा तो आप क्या कर लेंगे क्या आपने shelter का प्रफधान किया है क्या आपने government की तरफ से उनको मौफजे का प्रफधान किया है उसको क्या protection है उस महिला को उस महिला को आप Muslim personal law से भी निकाल रहे है उसके धर्म से भी निकाल रहे है और उसके घर से भी निकाल रहे है और protection ने ना ठीक है उसने तीन तलाग दे दिया, वो इंलीगल है, कुरान भी मांग रहा है, वो तीन महीने इंतजार करेगा, आप गुष्मनी इतनी बढ़ा रहे हैं, कहेगा लो तीन महीने होगे, मैंने तुम्हे तलाग दिया, फिर आप कब कानून क्या करेगा, मैं सिर्फ यह कहना चाह है, उसी को कौट का कानून क्यों नहीं बनाते हैं, पुरे मुस्लिम कम्यूनिटी उसको मानने को तियार होगी, आप सिर्फ खिलवार कर रहे हैं महिलाओं के साथ, इतना ही कहके, मैं प्लीज कहूंगी, कि महिलाओं के उत्पीडन के नाम पर, महिलाओं के घरेलू, मसलों के नाम पर, हिंदू और मुसल्मान नहीं होना चाहिए, नहीं तो हर तबके की महिला, चाहे रूलिंग पार्टी की हो, या विपक्ष की हो, सब खड़े होकर इस कानून के विरोध में खड़ी होंगी, ये देश कहता है, और निस्चित तोर से इसको जेपिसी में जाना और पुरान की समझ रखने वालोगों को बुला के इसको दबारा से अमेंडमेंट करना चाहिए, बहुत बहुत धन्रत